नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कपड़े की कान निकालने का सही तरीका। देखिए, आमतौर पे क्या होता है कि अगर हम 10 पीस बनाते हैं तो आज के टाइम में दो या तीन पीसों में 10 में से दो पीसों में या तीन पीसों में टेढ़ापन आ जाता है, कान आ जाती है। तो मेरे सामने भी एक ऐसा पीस आया है, अभी मैं कटिंग करने लगा था, तो मैंने सोचा कि ये चीज़ आपके साथ भी शेयर करूं कि किस तरीके से हमें कटिंग करनी चाहिए ताकि हमारा पीस परफेक्ट तरीके से स्टिच हो जाए, कोई टेढ़ापन ना हो। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे अगर टेढ़ेपन की बात करें तो पूरा यहाँ पे ये इतना टेढ़ापन है जिसकी कुछ हद नहीं है, मतलब ये पाँच से छह इंच की इसमें कान है। तो पाँच से छह इंच की कान कैसे निकालनी है, एक एक पॉइंट पे हम यहाँ पे जानेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपका फोकस कराऊंगा कपड़े के ऊपर। ये देखिए काउंटर मैंने यहाँ पे इस तरीके से काउंटर के ऊपर इस कपड़े को बिछाया है। अगर हम यहाँ से इसको सीधा करते हैं तो एक लाइन हमारी यहाँ पे पल्ले की ऐसे जाती है इधर, इसको अगर बराबर करते हैं। और अगर हम इसको यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कैसे हमें यहाँ पे कटिंग करना है और कैसे पता लग, लगता है कि इस कपड़े में कितनी कान है। तो ये जैसे आजकल कपड़े आते हैं तो बाजुओं का जो फैब्रिक होता है ये अलग होता है। यहाँ पे ये देखिए बाजुओं के यहाँ पे निशान है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बाजू वाला जो फैब्रिक है ये अलग कर लेंगे। तो यहाँ से हम बाजू वाला कपड़ा कटिंग करेंगे, फिर उसके बाद आपको पूरा प्रॉपर पता लग जाएगा कि इस कपड़े में हमारी कितनी कान है। और ये जब एक दो पीस आप चेक करोगे या बनाओगे तभी पता लगता है कि किस तरीके से पता लगता है कान का। एक एक पॉइंट पे मैं समझाने वाला हूँ। एक दो पीस में ये आपको नहीं आइडिया होगा, दो तीन पीस आपके सामने इस तरीके के आएंगे तो तब आपको यहाँ पे ये आइडिया होने वाला है। तो ये निकाल दिया है हमने बाजू का कपड़ा अलग। बाजू का कपड़ा अलग निकालने के बाद यहाँ पे ये देखिए, ये इन्होंने क्या किया हुआ है, ये कपड़ा अलग दिया हुआ है इस तरीके से। ये फ्रंट है और ये बैक है, और लाइन देखिए इनकी कहाँ पे है, ये टेढ़ी लाइन कितनी है। तो हमें यहाँ पे सबसे पहले इसको ऐसे खींच के देखना है कहाँ पे ये सीधा आता है, ऐसे यहाँ पे इस तरीके से खींच के देखना है। तो तकरीबन हमारा यहाँ पे ये वाला पीस इस तरीके से यहाँ पे सीधा आता है ऐसे। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे अगर कॉटन का कपड़ा है तो ऐसे कट लगाएंगे और ऐसे फाड़ लेंगे। ये हमने फाड़ लिया है। तो फ्रंट हमारा यहाँ पे इस तरीके से आएगा। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे कितनी टेढ़ापन था, जो कि यहाँ पे हमने बिल्कुल सीधा इसको फाड़ा है। जब भी कपड़ा फटता है, देखिए मैं आपको बता दूं, जब भी हमारा कपड़ा फटेगा तो बिल्कुल सीधा फटेगा, यहाँ पे बिल्कुल सीधा यहाँ पे स्ट्रेट है। और स्ट्रेट आने के बाद इसमें कान का यहाँ पे कैसे पता लगेगा, ये देखिए यहाँ से हम इसको फोल्ड करते हैं ऐसे, ये हमारी सीधी लाइन है और यहाँ से हम इसको फोल्ड करेंगे।
ऊपर से जिधर से हमने फाड़ा है कपड़े को, इधर से यहाँ पे इस तरीके से इसको बराबर कर लेना है। ये हमने बराबर कर लिया है और यहाँ से हम नीचे से देखेंगे तो ये देखिए हमारी कान कितनी है। तो एक साइड में जो कपड़ा निकलता है हमारा तीन इंच निकलता है ये एक्स्ट्रा, और यहाँ पे तीन इंच ये ऊपर चढ़ जाता है एक साइड का पल्ला, एक साइड का नीचे आ जाता है, एक साइड का ऊपर आ जाता है। तो ये होता है यहाँ पे कान निकालने का बिल्कुल सही तरीका। तो यहाँ पे कान तो हमने ये निकाल दी है, ऊपर से सेट कर लिया है। अब हमारा पीस जो है वो बिल्कुल भी टेढ़ा नहीं जाएगा, सीधा आएगा। लेकिन इसको कवर अप कैसे करें, ठीक कैसे करें, अब ये देखिए ऊपर से तो हमने ठीक कर लिया है, नीचे हमारा डिजाइन है, अगर डिजाइन ना हो तो हम इस तरीके से यहाँ पे सीधा कट कर लेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे सबसे पहले इस बॉर्डर को कटिंग करेंगे। जो हमें बॉर्डर लगाना है इसको हम यहाँ पे कटिंग कर लेते हैं। ये हमने बॉर्डर कटिंग कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे फिर से इसको सेट करेंगे, बिछाएंगे, सीधा करते हुए फिर से बिछा लेना है और ऊपर से इसको मिला लेना है। यहाँ पे ऊपर से अच्छे से मिला लेंगे। तो ऊपर से हमने यहाँ पे बराबर कर लिया है, ये देखिए बिल्कुल बराबर है, बिल्कुल सीधा है, खींचेगा नहीं, जैसे यहाँ पे है ये भी हमारा यहाँ पे सीधा है। तो इस पीस को हमें यहाँ पे नीचे से अब यहाँ से इस तरीके से एल शेप का स्केल लेना है ये वाला, और यहाँ पे बिल्कुल सीधा निशान लगा लेना है। ये हमारा बिल्कुल सीधा निशान लग चुका है। अब हमें इस निशान के ऊपर ही यहाँ पे कटिंग करना है। तो ये देखिए ये हमने कटिंग कर दिया है। अब हमें नीचे की साइड यहाँ पे बॉर्डर लगाना है। तो इस बॉर्डर को, ये हल्का सा आपका टेढ़ा रहेगा, इस पे आप पेपर पेस्टिंग चिपकाएं या जैसे मर्जी इसको सेट करें, लेकिन आपका पीस अब बिल्कुल यहाँ पे ठीक हो जाएगा। तो ये देखिए हमने यहाँ पे बिल्कुल सीधी कटिंग कर ली है। इसके बाद हमारे पास जो ये बॉर्डर है, इस बॉर्डर को आपने यहाँ पे अच्छे से सेट करना है इस तरीके से, और पहले एक साइड से यहाँ पे इसको सीधा कर लें। सीधा करने के बाद नीचे से अच्छे से मिला लें यहाँ पे, और इसको हमने इस तरीके से यहाँ पे इसको अटैच कर देना है। तो ये देखिए पूरा पीस जो है हमारा यहाँ पे सीधा हो चुका है। तो यहाँ से मैं पूरा पीस दिखाऊंगा इस साइड से। ये देखिए पूरा यहाँ पे अगर कहीं से भी देखोगे कोई फर्क नहीं है, पूरा का पूरा पीस हमारा यहाँ पे सीधा है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप जो कपड़े की कान है वो निकाल सकते हो और सूट का टेढ़ापन जो है बिल्कुल आपका ख़त्म हो जाएगा और कस्टमर की कोई आपकी कंप्लेंट भी नहीं आएगी। कितना टेढ़ापन होता है, मतलब चार चार इंच का जो टेढ़ापन कान होती है चार चार इंच की, अगर हम उसके साथ कपड़े को स्टिच कर देते हैं तो पूरा पीस हमारा यहाँ पे ख़राब हो जाता है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, एक बार इस तरीके का, इस तरीके से आप कटिंग करके देखें इस फार्मूले के साथ में, और बहुत ही अच्छी आपकी फिटिंग आने वाली है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।